सो, जय हिंद everyone, welcome back to the channel. आज मैंने कैमरा ऑफ रखा है क्योंकि तबीयत ठीक नहीं है, ठीक है। सो गंदी सी शक्ल क्या ही देखोगे, सो बेटर है हम पढ़ाई की बात करते हैं। और आज का जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि जैसे अगर आपका एमए क्लियर हो चुका है, प्लस अभी NET का भी रिजल्ट आने वाला है सत्रह जनवरी को, ठीक है, जैसे सत्रह जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर को आपका रिजल्ट आने वाला है, आपका NET क्वालिफाई हो जाता है, तो आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो आप PhD की तरफ जाते हो या आप Ad-hoc में अप्लाई करते हो, यानी कि Assistant Professor के लिए आप अप्लाई करते हो, ठीक है। तो पहला ऑप्शन PhD से रिलेटेड तो मैं बहुत सारी वीडियो बना चुकी हूँ, एंट्रेंस क्लियर करके आप PhD में एडमिशन ले सकते हो वगैरह वगैरह। Assistant Professor का क्या क्राइटेरिया होता है, उसका क्या प्रोसेस है, सॉरी आज हम डिस्कस करेंगे। और उसमें सिर्फ मिनिमम क्वालिफिकेशन जो होती है Assistant Professor के लिए अप्लाई करने के लिए वो एमए चाहिए और NET चाहिए। JRF भी ज़रूरी नहीं है, JRF है तो अच्छी बात है, नहीं है तो कोई बात नहीं, तब भी आप अप्लाई कर सकते हो। बहुत सारे लोग जो हैं सिर्फ एमए और NET के बेसिस पे भी Assistant Professor लगे हैं। और ये Ad-hoc panel list क्या होती है, इसके ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगी, वो देख लेना। और आज की वीडियो में भी मैं आपको थोड़ा बहुत at the end of the video इसके बारे में गाइड कर दूंगी, ठीक है। सो, आज का जो वीडियो है, स्पेशली अगर यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली यानी कि DU में आपको as Assistant Professor ज्वाइन करना है DU के किसी कॉलेज में, तो आप यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन करके रख लो, तो इजी रहता है आपको वहाँ पे अप्लाई करने के लिए। वैसे एक, एक और वेबसाइट है जिसका मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी जिसके बारे में, ठीक है। उसमें क्या होता है, उसमें आपका J N U, B H U, मतलब या फिर जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ है बड़ी बड़ी, हर जगह की एडवर्टीजमेंट आपको एक ही जगह शो हो जाती है और बस आपको वहाँ पे रजिस्टर करके रखना होता है। मतलब आपने सिर्फ एक बार ही रजिस्टर किया, फॉर्म फिल किया और हर बार वही फॉर्म आपको हर कॉलेज में अप्लाई करने के लिए काम आ जाता है। ये जो वेबसाइट है ये स्पेशली DU के लिए है। सब प्लस सबसे बड़ा एडवांटेज इसका क्या है, इसका एडवांटेज ये है कि आपको बार बार आपको पता चलता रहेगा अगर आप एक बार यहाँ पे रजिस्टर कर देते हो कि कौन सी जगह पे, कौन से कॉलेज में, DU के कौन से कॉलेज में कौन सी वैकेंसी निकली है, कौन से डिपार्टमेंट के लिए निकली है, ठीक है। तो आपको सब एक ही जगह पता चल जाएगा। तो आपको कोई भी एडवर्टीजमेंट अगर आती है तो कोई भी एडवर्टीजमेंट मिस नहीं होगी, ठीक है। मैं अभी आपको अपना भी फॉर्म दिखाऊंगी जो मैंने फिल करा हुआ है। उसके अलावा चलिए ये तो हो गई थोड़ी सी इंपॉर्टेंट बातें, नेक्स्ट वीडियो का वेट करना DU के अलावा, ठीक है। और यहाँ पे आपको सबसे पहले जब जाओगे तो ये वाली वेबसाइट है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, जूम कर लो, यूट्यूब पे तो जूम का ऑप्शन आ गया ना आजकल, अगर आप मोबाइल पे देख रहे हो तो, तो जूम करके देखो, दिख रहा है call rec dot D U D U dot A C dot in, sorry D U नहीं यू ओ डी, ठीक है, U O D dot A C dot in. ज़्यादा टेंशन मतलब लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगी, बस वहाँ पे क्लिक करना, ठीक है। तो अगर आपका एमए हो गया है, NET हो गया है, तभी ये फॉर्म भर देना, ठीक है। तो आपको ईजीली मतलब ईजी रहेगा आपके लिए Assistant Professor के लिए अप्लाई करना।
और फिर इसके बाद सॉरी यार ज़्यादा दिमाग काम नहीं कर रहा है और कि तबीयत भी ठीक नहीं है, पता नहीं मैं क्या ही बोले जा रही हूँ, शिट सॉरी। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना है, कंफर्म मेल, ठीक है, रजिस्टर तो आप कर लोगे यहाँ पे। फिर यहाँ पे सीधा आप जो भी डालोगे डिटेल्स उसके बाद लॉग इन कर लेना। ये मैंने अपना मेल डाला, पासवर्ड डाला, कैप्चा डाला, लॉग इन, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। जैसे आप लॉग इन करोगे आपके पास कुछ ऐसा शो करेगा। अभी मैंने आधा स्क्रीनशॉट डाला है, पूरा अभी आपको दिखाऊंगी, ठीक है। तो आपको कुछ ऐसा शो करेगा, आपको अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करते हो आपसे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा, ठीक है। इसको यहाँ पे नो ही रहने देना, अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हो ना तो नो ही रहने देना। इवन दो बार भी, तीसरी चौथी बार भी रजिस्ट्रेशन कर रहे हो तब भी नो रखना बस, क्योंकि आप ये पढ़ लो क्या लिखा है। Have you applied in this subject or department and college for the same position in the previous advertisement? तो अगर आपने सेम कॉलेज में ही, जैसे आपने 2023 में एक वैकेंसी निकली थी, आपने तब अप्लाई किया था सेम कॉलेज में, DU का कोई कॉलेज है, मान लेते हैं दौलतराम कॉलेज, मेरा ग्रेजुएशन वाला कॉलेज लेकर चलते हैं, तो दौलतराम कॉलेज में आपने भरा था, वहाँ पे वैकेंसी निकली, ठीक है, POLITICAL SCIENCE में आपने वहाँ अप्लाई किया। 2024 में जब आप दोबारा वैकेंसी निकली POLITICAL SCIENCE में Professor के लिए, तब आपने दोबारा अप्लाई किया। इसी के थ्रू आप बार बार अप्लाई कर सकते हो, इसी पोर्टल पे जाके एक बार रजिस्टर कर लिया तो बार बार आपको पूरा पूरा फॉर्म फिल नहीं करना पड़ता, ठीक है। तब यहाँ पे इसको नो, तब आप उस केस में अगर आपने जैसे 2023 में भी अप्लाई किया है डीआरसी में ही, और 2024 में ही आप डीआरसी में ही सेम कॉलेज में अप्लाई कर रहे हो, सेम डिपार्टमेंट में अप्लाई कर रहे हो, तब आप यहाँ पे येस करोगे। इसके अलावा और किसी कंडीशन में आप येस नहीं करोगे। सो, अब मैंने ये रब कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे आपको पोजीशन दिखाएगा Assistant Professor, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ एक ही सिलेक्शन के लिए एक ही चीज़ आएगी, Assistant Professor के अलावा कुछ नहीं आएगा। यहाँ पे आपको कौन से सब्जेक्ट या कौन से डिपार्टमेंट के लिए अप्लाई करना है वो डिपार्टमेंट चूज कर लेना। जैसे ही एक चेक डाउन पे क्लिक करोगे ना तो आपको बहुत सारे अपने डिपार्टमेंट्स दिख जाएंगे। तो जिस डिपार्टमेंट में आपको Assistant Professor लगना है, POL SCIENCE, बॉटनी, ठीक है, और हिस्ट्री, ज्योग्राफी, जो भी, ठीक है, अगर वो तभी दिखेंगी आपको वो डिपार्टमेंट अगर वहाँ पे किसी कॉलेज में वैकेंसी आई होगी, ठीक है। पहले ही बता रही हूँ, अगर आपको क्लिक डाउन करके कुछ नहीं दिख रहा इसका मतलब अब ये वहाँ पे कोई एडवर्टीजमेंट नहीं आई है आपके पर्टिकुलर डिपार्टमेंट के लिए, ये याद रखना। और कॉलेज सेलेक्ट करना, कॉलेज सेलेक्ट करोगे तो कॉलेज में भी सेम क्राइटेरिया है। अगर किसी कॉलेज में वैकेंसी निकली होगी उस डिपार्टमेंट के लिए जो आपने डिपार्टमेंट अप्लाई किया है, तो सिर्फ जैसे चार कॉलेज में निकली है तो यहाँ पे जब आप ड्रॉप डाउन पे करोगे ना तो सिर्फ चार कॉलेज दिखाएगा। अभी मैं आपको शो नहीं कर सकती क्योंकि जब मैंने इस पर ड्रॉप डाउन पे क्लिक किया था तो कोई भी शो नहीं हो रहा था, क्योंकि पॉलिसी कोई वैकेंसी अभी नहीं थी, एप्लीकेशन अभी शुरू हुई थी पर वो क्लोज हो चुकी है सारी, ठीक है। तो अभी कोई नई वैकेंसी नहीं आई है एज पर नाउ। हो सकता है आपके डिपार्टमेंट की आई हो तो आप देख लेना, मेरे को यहाँ पे कोई डिपार्टमेंट एज सच दिखा नहीं, ठीक है। तो कॉलेज भी सिर्फ आपको उतने ही दिखेंगे जितने कॉलेजेस में वैकेंसी है। ऐसा नहीं कि आप सारे कॉलेजेस आपको दिखाएगा और आप सोचोगे अच्छा मेरे को ये कॉलेज में अप्लाई करना है तो मैं इस पर टिक करती हूँ। प्लस यहाँ पे आपको एक और चीज़ याद रखनी है, आप ये नोट पढ़ लो।
कि आपको हर कॉलेज में अलग अलग अप्लाई करना है। एक बार में सिर्फ एक कॉलेज में अप्लाई होगा। पर अच्छी बात यह है कि जब आप एक बार ही अप्लाई कर देते हो ना, तो उसके बाद आप चाहे दस दस कॉलेज में या चौदह कॉलेज, कितने भी कॉलेजेस में अप्लाई करो, कोई फ़ी पेमेंट नहीं लगती। ठीक है, तो you have to complete the application for one department and college and submit. सिर्फ एक टाइम पे एक डिपार्टमेंट और एक ही कॉलेज होगा। जैसे ही वो सबमिट करोगे, दोबारा से आप पहुंच जाओगे फर्स्ट पेज पे और वहाँ पे फिर से अप्लाई नाउ का ऑप्शन आएगा, जो मैंने आपको प्रीवियस स्लाइड में दिखाया। फिर से जब आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करोगे, फिर आप दूसरे डिपार्टमेंट और दूसरा कॉलेज चूज कर सकते हो। लेकिन जिस कॉलेज में आप ऑलरेडी अप्लाई कर चुके हो पहले एक बार, उसमें आप नहीं अप्लाई कर पाओगे। एक बार सबमिट कर दिया ना तो नहीं होगा, फिर दोबारा से वो यहाँ पे शो ही नहीं करेगा। ठीक है, और वैसे भी आप क्यों ही करोगे जब आप एक बार अप्लाई कर चुके हो। फिर after this you can apply in multiple colleges by clicking on the apply button जो मैंने बताया, and you entire and your entire information will be copied in the new form. ठीक है, तो सारी इन्फॉर्मेशन जो आपने पहले बार जो फॉर्म भरा बस उसी में दिक्कत आएगी। ठीक है, जो पहला फॉर्म भरोगे उस वो बहुत लंबा फॉर्म है, मतलब मेरे को भरने में एटलीस्ट दो घंटे तो लगे थे, मतलब सोच समझ के मेरे को भरना था वो फॉर्म। ठीक है, तो दो घंटे लगा के पूरा अच्छे से वो फॉर्म भर के जब एक बार आप भर दोगे ना, उसके बाद आप दस पंद्रह बीस कॉलेजेस में अप्लाई करो, फिर आपको बस एक ही क्लिक में आपका काम हो जाएगा, वो सारा कॉपी होता रहता है। ठीक है, बस एक बार क्लिक करो अप्लाई नाउ पे, डिपार्टमेंट कॉलेज सेलेक्ट करो और सबमिट करो, डिपार्टमेंट कॉलेज सेलेक्ट करो और सबमिट कर दो, फिर कोई दिक्कत नहीं आती। तीसरा, you may update the information और यू कैन डायरेक्टली सबमिट. ठीक है, अगर आप चाहो तो जैसे आप दूसरे कॉलेज में जब अप्लाई कर रहे हो, पहले में आपने कोई गलत इन्फॉर्मेशन भर दी, या फिर जब दूसरे कॉलेज का जब नोटिफिकेशन आया तब तक आपके पास पहले NET था, ठीक है, लेकिन जब दूसरे कॉलेज का आया तो आपके पास अभी एग्जाम, जैसे आपके पास रिजल्ट आ गया और आपका JRF भी हो गया, तो उसमें आपको अपडेट करने का भी ऑप्शन आएगा। ऐसा नहीं है कि हाँ फॉर्म तो फिल होके पूरा दिखा देगा, लेकिन आपको वो अपडेट का भी ऑप्शन देगा कि अगर आप अपडेट करना चाहते हो कोई इन्फॉर्म जो आपने कॉपी पेस्ट वो ऑलरेडी कर देगा, तो वो अपडेट भी कर सकते हो। और वो अपडेटेड इन्फॉर्मेशन जो है लेकिन प्रीवियसली सबमिटेड एप्लीकेशन में रिफ्लेक्ट नहीं होगी। वो तो ऑब्वियस सी बात है कि जो ऑलरेडी आप एप्लीकेशन सबमिट कर चुके हो उसमें तो कोई वो चेंज नहीं कर सकते ना। नई एप्लीकेशन में कुछ नया अगर आया है तो अपडेट कर दो, नहीं तो सीधा सबमिट कर दो। ठीक है, ये इतनी सी बात हो। सो, ये है मेरा पोर्टल एंड जैसे कि मैंने देखो कितने सारे कॉलेजेस में अप्लाई किया हुआ है। ये तो दोनों तो 2022 में अप्लाई किया था तब से है, तो ये एप्लीकेशन तो क्लोज हो गई थी। सो ये तो नहीं है। अभी जैसे 2023 में बहुत सारी एडवर्टीज़मेंट आई थी तो मुझे सारी वेब सबके बारे में इसी वेबसाइट से पता चला था। अब ऐसा नहीं है कि आपके पास मेल आएगा या मैसेज आएगा रोज़ रोज़ कि आपके यहाँ पे वैकेंसी निकली है, नहीं, आपको इस वेबसाइट पे जाके कॉल रेक पे लॉगिन करके हर दो तीन दिन में या हर हफ्ते एटलीस्ट वीकली आपको चेक करते रहना होगा कि कोई वैकेंसी आई है कि नहीं। और वो वैकेंसी कैसे पता चलेगी, डिपार्टमेंट जब सेलेक्ट करोगे और उसके बाद जब कॉलेज सेलेक्ट करोगे तो ऑब्वियसली उनको पता, आपको पता चल जाएगा कि अच्छा इस कॉलेज में से निकली है इसलिए इस कॉलेज का शो हो रहा है। प्लस जब आप सेलेक्ट हो जाते हो तो शॉर्ट लिस्टेड फॉर interview आएगा और उसके नीचे आपको यहाँ पे दिख नहीं रहा होगा, जूम कर लेना, ये लिखा है स्क्रीनिंग कमेंट्स। तो स्क्रीनिंग कमेंट्स भी आपको दिखाई देंगे कि आपकी स्क्रीनिंग हो चुकी है।
और आपको जब इस पर क्लिक करोगे, ठीक है, तो जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको वहाँ पे दिखाई देगा कि आपको कितने मार्क्स मिले हैं, ठीक है। मतलब पूरा अपडेट जब तक आपका Assistant Professor आप बन, पूरा एडमिशन हो नहीं जाता उसमें, तब तक आपको सारी अपडेट यहीं मिलेगी कि आपका interview के लिए शॉर्टलिस्ट हो गया है, स्क्रीनिंग कमेंट्स क्या आए हैं, सब इस पर क्लिक करके देख सकते हो। जैसे मेरा तीन में शॉर्टलिस्ट हो गया, अभी चार से स्क्रीनिंग बाकी है, तो वो डॉक्यूमेंट वेरीफाई वगैरह करेंगे और फिर वहाँ से भी interview के लिए कॉल या मेल आता है, ठीक है। या मेल भी ना आए तो आपको नोटिस चेक करते रहना पड़ता है कि उस पर्टिकुलर कॉलेज की वेबसाइट पे जाके, ठीक है। जैसे यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड फॉर interview आए, आप पहले सबसे पहले जाओ, जैसे मैंने यहाँ पे आया तो श्यामलाल कॉलेज की वेबसाइट पे जाओ, कॉलेज की वेबसाइट पे जाओ और वहाँ पे आप नोटिस देखो कि रिसेंट नोटिस का कहाँ है और interview की डेट क्या है, कब आपका interview होगा, वो डेट वगैरह आपको वहाँ पता चल जाती है। फिर जैसे ये सारे मैंने आपको दिखा दिया, तो ये तो मेरा मेल था, इसमें आपका कुछ लेना देना नहीं है, पर मैं बता रही हूँ कि जैसे आप एक ही फॉर्म से, मैंने बस एक फॉर्म भरा था, ये वाला श्यामलाल कॉलेज वाला, ठीक है। उस टाइम पे मैंने शायद कुछ मैंने चीज़ें मिस कर दी थी, तो इसकी वजह से मेरा एप्लीकेशन पूरा नहीं हो पाया था। अभी बताऊंगी क्या चीज़ें मिस की थी जो वो क्लोज हो गई एप्लीकेशन और मैं interview के लिए शॉर्टलिस्ट नहीं हो पाई, तो वो गलती आप मत करना। तो जैसे मैंने ये किया, मैंने बस एक फॉर्म भरा, उसके बाद सारे मैं कॉपी करती गई और सबमिट करती गई, मतलब मुश्किल से मुझे एक मिनट लगा होगा ये बाकी आठ कॉलेज के फॉर्म भरने में, ठीक है। सो, और यहाँ पे जो आपका पेड लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पे इसका मतलब ये नहीं है कि आपको बहुत हर बार पे करना पड़ा, वो बस पेड लिखा हुआ आता है, बस पे आपको सिर्फ शायद पहली बार में करना होता है, या मैंने पहली बार भी नहीं किया था, I don't know, याद नहीं है अभी, बट I don't think so कि पे करना होता है, ऑल दो पेड तो लिखा आया था, बट मेरे से कोई एज सच रजिस्ट्रेशन फीस नहीं ली गई थी। सो, आप देख लेना अगर फीस का ऑप्शन आ रहा है कि नहीं, या फिर सिर्फ ऑटोमेटिकली पे हो जा रहा है। सो, बात करते हैं नेक्स्ट। तो जैसा कुछ आपको जब आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करोगे, डिपार्टमेंट वगैरह सेलेक्ट करो, तो आपको एक एक करके सब फिल करना पड़ेगा। अब ये मेरा ऑलरेडी सबमिटेड एप्लीकेशन फॉर्म है, ठीक है। तो ऐसा कुछ फॉर्म खुलता है, उसमें कम से कम आठ तीन आठ पेजेस की कुछ स्लाइड होती है, एक एक करके वो फिल करते रहना होता है। हर स्लाइड में कुछ ना कुछ पूछा हुआ होता है आपकी डिटेल्स। फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना होता है, नेक्स्ट पे क्लिक करते करते आठ लाइक एट स्लाइड्स होती हैं और फिर लास्ट में प्रीव्यू का ऑप्शन होता है, तो वो आपको दिख जाएगा। ये मेरा सबमिटेड एप्लीकेशन का स्क्रीनशॉट है, तो मेरे से क्या क्या चीज़ें मांगी थी, नेम, कैटेगरी, जेंडर, डिपार्टमेंट, ये सब, तो ये तो आप खुद भी कर लोगे, राइट। फिर उसके बाद समरी ऑफ मार्क्स आपको लास्ट में पता चलती है, आउट ऑफ हंड्रेड आपके कितने बने। अब हंड्रेड क्या है, यहाँ पे हंड्रेड पॉइंट्स माने जाते हैं एकेडमिक फील्ड में, ठीक है। जिनको पता है well and good, you can skip this slide, otherwise जिनको नहीं पता सुन लो।
तो जैसे मेरे कितने पॉइंट्स बन रहे हैं, टोटल 52 बन रहे हैं, और हमें चाहिए कितने होते हैं, 50 पॉइंट्स चाहिए होते हैं अगर आप किसी भी कॉलेज में ऐसा Assistant Professor अप्लाई करना चाहते हो। तो मिनिमम एलिजिबिलिटी जो है वो एमए और NET तो है, लेकिन आपका एमए और NET इस तरीके से होना चाहिए कि आपके बीए और प्लस एमए प्लस NET के मार्क्स मिला के कितने पॉइंट्स बन रहे हो, 50 पॉइंट्स बन रहे हो। अब वो कैसे पता चलेगा कि मैम कितने कैसे मेरे पॉइंट्स बन रहे हैं, तो ये आपको ऑटोमेटिकली कैलकुलेट करके देगा। जब आप फॉर्म फिल करोगे ना, तो जैसे आप फॉर्म फिल करते जाओगे तो लास्ट में जब पूरा फॉर्म फिल हो जाएगा तो लास्ट में आपको बता देगा कि आप minimal, minimum eligibility criteria fulfil कर रहे हो कि नहीं। तो मेरा तो 52 बने थे, आपके 50 पे ही बन गए, तो अच्छी बात है, आपको शॉर्ट लिस्ट हो जाओगे interview के लिए और स्क्रीनिंग कमेंट्स आपको वहाँ शो हो जाएंगे, ठीक है। मतलब बीए में इतने अच्छे मार्क्स हो, ऐसा होता है इसमें कुछ कि आपका फर्स्ट डिवीजन आया है बीए में, एमए में भी फर्स्ट डिवीजन आया है, 55% मार्क्स कुछ आए हैं, और NET के होते हैं 8 मार्क्स, ठीक है, और JRF के होते हैं, JRF के होते हैं 10, ठीक है, तो JRF के 10 पॉइंट्स ऐड होते हैं। तो ऐसे कुछ मिला के ऐसे ऐड होते हैं, ठीक है। तो इनका खुद का वो क्राइटेरिया होता है, ये खुद ऑटोमेटिकली वो जनरेट करके देगा आपको। वो रिसर्च पब्लिकेशन के टोटल 6 रिसर्च पब्लिकेशन मैक्सिमम हो सकती है। एकेडमिक स्कोर मैक्सिमम 84 हो सकता है, तो मेरे 84 में से 50 मार्क्स बन रहे थे एकेडमिक के, ठीक है। और रिसर्च मैंने, रिसर्च पब्लिकेशन मैंने एक की है, तो पर पब्लिकेशन आपको 2 पॉइंट्स मिलते हैं, ठीक है। तो मेरा एक आर्टिकल पब्लिश हो चुका है, तो मेरे पब-, पर पब्लिकेशन 2 पॉइंट्स मिले, तो 52 हो गए। एक्सपीरियंस में 10, अभी एक्सपीरियंस में मैंने टीचिंग एक्सपीरियंस तो है नहीं कि मैंने कहीं और किसी कॉलेज में पढ़ाया हो पहले, तो वो इसलिए वहाँ पे 0 पॉइंट्स है अभी, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप पहले से किसी का और कॉलेज में पढ़ा चुके हो तो उसके भी पॉइंट्स ऐड होते हैं। तो मतलब 100 में से, मतलब जितने ज़्यादा पॉइंट्स उतने ज़्यादा चांसेस हैं कि आपके Assistant Professor बनने के, ठीक है। तो ये नेम, कैटेगरी वगैरह पूछेगा आपसे, डेट ऑफ बर्थ पूछेगा, फिर एड्रेस वगैरह, ठीक है, फ़ोन नंबर, ये सब आप खुद फिल कर लेना। उसके अलावा यहाँ पे आपको जो चीज़ें हाइड करने वाली नहीं थी वो मैंने हाइड नहीं किया, जैसे मेरा स्कूल का, ठीक है, तो ये मेरा स्कूल हो गया। फिर उसके बाद ये आर्ट्स का आपको से, मतलब टेंथ से लेकर अभी तक एमफिल तक है, एमफिल की है तो नॉट एप्लीकेबल आएगा ऑब्वियसली, हमारे टाइम तक आते आते एमफिल ख़त्म हो चुकी है। तो PhD की है नहीं, अभी तो PhD में नहीं की है, ये पुराना फॉर्म है मेरा तो वो दिखा रही हूँ। तो ये हो गया मास्टर्स, बैचलर्स स्ट्रीम्स, ये सब आपसे एकेडमिक डिटेल्स आप खुद भी डाल सकते हो। जैसे 70 मेरे देखो इसमें मेरे 19 मार्क्स बने ऑटोमेटिकली, कैसे बनाए इसने 19 I don't know, क्योंकि मेरे 70% आए थे ग्रेजुएशन में और 64 आए थे मास्टर्स पे, मतलब 55% होता है क्राइटेरिया, 64% मार्क्स आए तो इसने मेरे को 23 मार्क्स दिए। तो ऐसे ही इसने प्लस किया, फिर 8 मेरे, जो मेरा NET पहले क्लियर हो गया था तो 8 मार्क्स NET के, इस बार JRF हो गया तो JRF के 10 पॉइंट, है ना।
तो वो आ जाएंगे। तो इस सबके मिला के मेरे पचास तो बन गए थे, प्लस मैंने एक अपना क्वालिफिकेशन डाला कि मैंने रिसर्च आर्टिकल भी पब्लिश किया है, तो उसके भी दो पॉइंट्स और फिफ्टी टू हो गए, ठीक है। फिर आपको एडिशनल क्वालिफिकेशन पूछेगा कि इन सब के अलावा, PhD के अलावा आपने कुछ एडिशनल किया है, जैसे फॉरेन फॉरेन लैंग्वेज में कोई कोर्स करते हैं तो वो यहाँ आप अपना फिल कर सकते हो। फिर इसके बाद आपसे फुल टाइम टीचिंग एक्सपीरियंस पूछेगा, अगर होगा तो लिख देना, वरना ब्लैंक छोड़ देना। रिसर्च एक्सपीरियंस, आपकी एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स, अगर आप पहले से कहीं एम्प्लॉयड हो तो वहाँ पे अपना डाल देना यहाँ पे, ठीक है। फिर यहाँ पे ये मेरा पीयर रिव्यूड जर्नल है, देखो इसके मेरे को दो मार्क्स मिले हैं, ठीक है। सो ये मेरा, अगर आपको किसी को पढ़ने का मन हो तो ये पढ़ सकते हो, मैंने आर्टिकल पब्लिश किया था। फिर उसके अलावा यहाँ पे ये है, ये है सबसे मेन पॉइंट, यहाँ पे एक घंटा आपका बर्बाद होगा क्योंकि आपसे जानना चाहेगा कि एज अ टीचर आप क्या पढ़ाओगे, ठीक है। तो यहाँ से आपका कैलिबर चेक होगा, फिर भी ये पढ़ेंगे, अगर उनको अच्छा लगेगा तभी आपकी जो ये फॉर्म है वो एक्सेप्ट होगा, वरना नहीं होगा, ठीक है। तो अगर आप सबसे पहले पूछेगा कौन सी लैंग्वेज में पढ़ाना चाहते हो, हिंदी इंग्लिश, तो मैंने बोथ पे क्लिक किया था। फिर कि आपका टीचिंग असेसमेंट का तरीका क्या होगा, तो सेल्फ असेसमेंट और स्टूडेंट फीडबैक दोनों टिक कर देना, कोई बात नहीं। फिर how would you create an innovative learning environment, कि आप कैसे, अगर आप Assistant Professor बनते हो तो आप कैसे बच्चों के लिए एक इनोवेटिव इन्वायरमेंट सेट करोगे। तो मैंने अपने बारे में कुछ छोटा सा लिख दिया था, तो आप ये, ये भी देख सकते हो, इससे आइडिया ले सकते हो, कॉपी पेस्ट मत करना, अपने, अपने खुद से लिखोगे तो ज़्यादा बेटर है, ठीक है। तो यहाँ से आइडिया ले सकते हो। फिर सबसे सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन क्या रहा है आपका रिसर्च में अभी तक, अगर कोई रिसर्च में आपने कंट्रीब्यूशन किया है तो वो लिख देना, वरना ब्लैंक छोड़ देना। फिर outline your proposed road map for teaching and research for the next five years. तो आने वाले पाँच सालों में अगर आप Assistant Professor बनते हो अभी, तो आने वाले पाँच सालों में आपका क्या ब्लूप्रिंट रहेगा, आप बच्चों को कैसे पढ़ाओगे, क्या सब चीज़ें, वो सारी चीज़ें। फिर अगर आपके पास कोई अभी फेलोशिप आ रही है तो ठीक है, नहीं तो यहाँ पे आप लिख देना नॉट एप्लीकेबल येट, ठीक है। खुद से एन ए लिख देना, खाली मत छोड़ना क्योंकि शायद सबमिट नहीं होगा, तो एन ए लिख देना या नॉट एप्लीकेबल। यहाँ पे जो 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 फील्ड नहीं भर सकते तो एन ए लिख देना। फिर present your vision for the department for the next five years. तो आप जैसे मेरा POL SCIENCE डिपार्टमेंट है, तो एक तो हो गया बच्चों की बात, एक हो गई डिपार्टमेंट को कैसे आप प्राउड फील कराओगे, वो सारी इन्फॉर्मेशन। तो जूम करके देख लेना मैंने क्या लिखा है और अपने आप से भी कुछ लिख देना, ठीक है। सो ये एक घंटा बर्बाद होता है, सोच समझ के लिखना पड़ता है बहुत। अदर एक्टिविटीज़ और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, अगर अभी आपने कोई अकेडमिक या एडमिनिस्ट्रेटिव फील्ड में पहले काम किया हुआ है किसी कॉलेज में या कहीं और, तो आप वो लिख सकते हो, नहीं तो एन ए लिख दो। फिर relevant information if not given above, तो जैसे मैंने यहाँ पे अपना एनजीओ की जो इंटर्नशिप्स थी मैंने वो लिख दी कि और कोई रिलेवेंट इंफॉर्मेशन है, तो जैसे मैंने ग्रेजुएशन के टाइम पे भी मैनेजमेंट हेड थी, या मैंने वहाँ पे भी डिजिटल हेड थी, फिर तीन एनजीओ की इंटर्नशिप की थी, तो ये सारी मैंने यहाँ पे लिख दिया रिलेवेंट जो मुझे लगा। फिर फिर मिनिमम इनिशियल पे क्या है आपका, मतलब are you willing to accept the minimum initial pay, तो आप येस कर देना कि अगर ऐसा नो मत लिखना, नहीं तो वो आपको सिलेक्ट ही नहीं करेंगे कि भाई ये तो आती इतनी ज़्यादा सैलरी मांग रहा है, ठीक है। तो सैलरी का हमें नहीं सोचना है अभी, तो हमें Assistant Professor के लिए अप्लाई करना है, तो बस येस लिख देना और जो मैंने लिखा है वो ये ऐसा ही चाहे चेप देना, कोई बात नहीं। फिर how much time would you require to join, तो आपको बहुत सारे ऑप्शंस देगा, आप अपने हिसाब से कोई भी ऑप्शन चूज कर सकते हो। कि मैंने तो जैसे लिखा है कि दो साल तक के लिए मैं अवेलेबल हूँ एज अ Assistant Professor, उसके बाद मेरी और कमिटमेंट्स है तो मैं दो साल के लिए अवेलेबल हूँ। सो मैंने ऐसा यहाँ पे लिख दिया था, लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस टाइम एक्सेप्ट अपने आप से यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना। फिर have you ever punish for gender और डिस्क्रिमिनेशन, तो ऑब्वियसली नो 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 आ जाएगा यहाँ पे तो, और कुछ केस। और यहाँ पे ये होता है सबसे इंपॉर्टेंट, ये पॉइंट स्किप मत करना यहाँ से, कि ये यहाँ पे आपको दो Professor का रेफरेंस देना पड़ेगा जो कि आपके बिहाफ पे फॉर्म फिल करेंगे। तो ऐसे कोई भी दो Professor, ठीक है, आपको यहाँ मेंशन करने पड़ेंगे। जैसे मेरे को एक Professor है, एसोसिएट Professor है खालसा कॉलेज की, तो मैं उनको जानती हूँ, तो मैंने उनके बारे में लिखा है यहाँ पे। और प्लस मेरी दौलत राम कॉलेज की एक टीचर है, तो मैं उनको जानती हूँ, तो मैंने उनका रेफरेंस दिया। तो दो Professor का एटलीस्ट आपको रेफरेंस देना है, और ऐसा रेफरेंस सिर्फ नाम के लिए रेफरेंस नहीं देना, ये जो जिनका भी आप रेफरेंस दोगे उनका मोबाइल नंबर भी दोगे उस Professor का, दोनों Professor का। ज़रूरी नहीं है कि वो DU के ही हो, ठीक है, वो किसी कोई भी कॉलेज या किसी भी यूनिवर्सिटी के हो सकते हैं, ठीक है। बस आपको एड्रेस, अच्छा उनके घर का एड्रेस मत दे देना Professor के, जिस कॉलेज में वो पढ़ाते हैं उस कॉलेज का एड्रेस देना, ठीक है। तो वो वैसे, और फिर उसके बाद मोबाइल नंबर मैंने हाइड कर दिया है, उन दोनों मैम का मेल था मेरे पास, तो मेल आईडी मैंने उनसे पूछ के ही मतलब रेफरेंस डाला था, तो एक बार ही पूछ लेना सर एंड मैम कि क्या मैं आपका रेफरेंस यहाँ पे डाल सकती हूँ। तो उनके पास एक मेल जाएगा, जिन दो Professor का आप रेफरेंस डालोगे उनके पास एक मेल जाएगा, और वो मेल में उनके पास एक फॉर्म आएगा, बहुत बड़ा सा फॉर्म, ठीक है। तो उन्हीं Professor का डालना जो आपके भी आप पे फॉर्म भर सकते हैं। तो उन फॉर्म में क्या होगा कि ऐसे ऐसे आपको उसमें कम से कम दस क्वेश्चन पूछे होंगे उस Professor से आपके कैलिबर के अकॉर्डिंग कि ये बच्चा कैसा है। तो आप बस उनको Professor को क्या है रेटिंग्स देनी होती है आउट ऑफ टेन, मतलब वन से लेकर टेन तक होता है या पता नहीं पाँच तक होता है, I don't know, याद नहीं रहा अब तो। तो ये उस वो Professor जो है दोनों Professor के पास फॉर्म जाएंगे, वो आपको रेटिंग्स देंगे अलग अलग फील्ड में, कोई रिसर्च के फील्ड में या इसमें पेशेंस कितना है, तो या या फिर ये प्रेशर हैंडल कर सकती है कि नहीं, आ, मतलब अगर डिफिकल्ट सिचुएशन में प्रेशर हैंडल कर सकती है कि नहीं, तो वो सारी चीज़ों में आपको वो रेटिंग देंगे। दस तक था, हाँ याद आ गया, एक से दस तक था। मेरे को मेरी मैम ने बताया था कि मेल आया है और ये फॉर्म भरना है, तो ये वाला आप वो दस तक वो अपने आप से रेटिंग दे सकते हैं आपको अलग अलग फील्ड्स में। और जैसे ही वो सबमिट करेंगे यहाँ पे आपका फॉर्म भी एक्सेप्ट हो जाएगा, और जैसे आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएगा आप यही फॉर्म आगे कंटिन्यू कर सकते हो। तो जो मैं बता रही थी ना कि मेरा फॉर्म पिछली बार आधे में क्यों रह गया था, जो एप्लीकेशन क्लोज हो गई, क्योंकि मैंने सब कुछ भर दिया था लेकिन उस टाइम पे मेरे पास कोई Professor नहीं थे जिन्होंने मेरे मेरे लिए फॉर्म भरा हो, ठीक है। तो बाद में मैंने जान पहचान बनाई एक दो Professor से, उन्होंने मेरे लिए फॉर्म भरा, किसी ने मेरे को आठ पॉइंट्स दिए, किसी ने नौ दिए, और कुछ एक्स्ट्रा कमेंट्स वो डाल सकते हैं अगर वो डालना चाहे तो, उसमें एक्स्ट्रा कमेंट्स का भी ऑप्शन होता है। सो, जब तक ये चीज़ लास्ट वाला जो है ये सबसे औखा है, मतलब मुश्किल है, तो ये जब तक ये नहीं हो जाता तो आपका फॉर्म आगे नहीं जाएगा, किसी भी यूनिवर्सिटी में किसी भी कॉलेज में नहीं पढ़ा पाओगे। तो ये दो Professor का रेफरेंस देना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, प्लस उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेफरेंस देने के बाद आपको उन दोनों Professor को बोलना पड़ेगा कि मैम या सर आपके पास मेल आया होगा, प्लीज़ आप फॉर्म भर दो। फॉर्म में अगर वो वैसे तो टाइम नहीं होता, बस आपको उनको बोल देना कि मैम पाँच मिनट लगेंगे, रेटिंग्स दे दो आउट ऑफ टेन, जो जिस जिस फील्ड में भी, और वो आपको रेटिंग्स देंगे और आप यहाँ पे आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएगा। फिर उसके बाद आपको लास्ट में नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट मांगेगा, तो मेरे पास तो नहीं था नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, तो वैसे उनके पास होता है ना एनओसी, जो कहीं से मतलब छोड़ के आ रहे हैं किसी कॉलेज Professor से, तो ये छोड़ देना, ठीक है, अगर है तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, मतलब उनके लिए कंपलसरी है जो एम्प्लॉयमेंट दूसरी एम्प्लॉयमेंट से आ रहे हैं। देन डिक्लेरेशन, यहाँ पे फिर आपके सिग्नेचर वगैरह अपलोड करने बोलेगा और बस सबमिट हो जाएगा आपका फॉर्म, ठीक है। सबमिट तो हो जाएगा लेकिन एक्सेप्ट तभी होगा जब आपके वो जो दोनों Professor है, वो ज़रूरी नहीं है कि परमानेंट Professor हो, Assistant Professor से भी आप भरवा सकते हो, बस स्कूल के टीचर वगैरह से मत भरवाना, ओनली कॉलेज, ठीक है, कॉलेज के प्रोफेसर्स वगैरह से ही करवाना है। तो ये था आज का वीडियो। और हाँ, लास्ट में जाने से पहले जब आपने ये फॉर्म तो फिल कर दिया, अब बहुत सारे कॉलेजेस में ऐसा होता है क्या आपका नाम Ad-hoc panel list में है कि नहीं। अब जैसे ये POLITICAL SCIENCE का है तो POLITICAL SCIENCE में यहाँ पे मेरे पास नोटिस आया था, तो मैंने Ad-hoc panel list का ना उनके पास गूगल फॉर्म निकला था, तो मैंने गूगल फॉर्म भर दिया था। और जैसे ही मैंने गूगल फॉर्म भरा उसके within month within a month, ठीक है, आपको इसी वेबसाइट पर लिस्ट शो होगी कि किस किस का नाम था। तो मैंने जब गूगल फॉर्म भरा था उन्होंने मेरे डॉक्यूमेंट वेरीफाई करे उस फॉर्म में, और अगले महीने जो नोटिस निकला उसमें मेरा नाम था VAISHALI BHATIA ऐसे करके। तो इसका मतलब अब मेरा नाम पैनल लिस्ट में भी है, प्लस मैं वहाँ पे अप्लाई भी कर सकती हूँ कॉलेजेस में, तो दोनों हो गया। क्योंकि किसी किसी हर कॉलेज में Ad-hoc panel list नहीं चाहिए होती, लेकिन कुछ कुछ कॉलेजेस थे जैसे खालसा कॉलेज था, तो उनके नोटिस में लिखा था कि आपका नाम Ad-hoc panel list में भी होना कंपलसरी है अपने डिपार्टमेंट की, तो मेरा नाम उसमें भी है और इसमें भी, तो शायद हर जगह कंपलसरी नहीं है। वैसे अगर आपके डिपार्टमेंट अगर निकालता है तो ऑनलाइन आएगा, या फिर किसी किसी में आपको खुद ऑफलाइन जाके भी अपना डॉक्यूमेंट्स वगैरह लेके जाने पड़ेंगे, एडमिन से बात करनी पड़ेगी अपने डिपार्टमेंट में, और उनको बोलो जाके कि मैम या सर मेरा नाम Ad-hoc panel list में डालवाना है मुझे और मैं अपने डॉक्यूमेंट्स लेकर आई हूँ, तो वो आपका नाम वहाँ पे रजिस्टर करेंगे। फिर अगले बार वो नोटिस में आपका नाम आ जाएगा जब भी वेबसाइट अपडेट होगी, और फिर वो आप नाम दिखा सकते हो प्रूफ, एज अ प्रूफ कि मेरा यहाँ पे नाम है और मैं as a ad hoc eligible हूँ।
ठीक है। सो ये पॉइंट्स था। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस यहाँ पे आके ख़त्म होगा। पहले I know बहुत लंबा वीडियो हो गया है और सॉरी फॉर दैट, पर इतना ही बड़ा आपका प्रोसेस रहता है अगर आपको Assistant Professor के लिए अप्लाई करना है। एक दिन का काम है यार, दो दिन का ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, दो दिन लगा लो, उसके बाद तो फिर बल्ले बल्ले है, क्योंकि उसके बाद तो जितने भी कॉलेजेस में वैकेंसी आएगी आपको बस एक कॉपी पेस्ट करना है और सबमिट करना है, सिर्फ पहला फॉर्म भरते हुए दिक्कत आएगी, ठीक है। और Ad-hoc वाला तो शायद ऑप्शनल है, ठीक है। So that's all for today. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए stay tuned and take care, bye bye.